नमस्कार मैं राहुल राज जैसा कि आपको पता है बिनित पांडे सहित कलासेज इंग्लिस लिट्रेचर में आकर मैंने एक इंटरव्यू में ये बताया था कि आपके नोटिफिकेशन यूजी सी नेट के लिए 15, 16 या 17 दिसंबर में से किसी भी एक दिन आना 100% निश्चित है लेकिन मित्रों आपके लिए आपके हक के लिए आपके हक के लड़ाई लड़ने के लिए हमने बिनित जी ने और हमारे टीम के कई मेंबर हैं अलका पांडे मैम हैं ग्यानस्थली से आपको पता है ये सारे हमारे टीम के मेंबर हैं और हम सबने आपके हक के लड़ाई के कोशिष प्रयास जारी रखते हैं लेकिन मित्रों अगर सवाल आप लोग ही खड़ा करेंगे तो हम सक्षक या हम एक्टिविस्ट आपको किसी भी जानकारी देने से पहले पांच बार सोचेंगे क्योंकि हमें जो जानकारी मिलती है वो कहीं ने कहीं किसी sources के थरू आती है किसी office की थरू आती है और वो information मैं आप लोगों के साथ share करता हूँ अपने teacher के साथ share करता हूँ और आप तक information पहुचाता हूँ अगर इसमें कुछ उतार चडाब या 2-4-10 दिन उपर नीचे हो जाने पर आपके इतने सारे नेगेटिव कमेंट्स आपके इस नेगेटिव कमेंट्स से हमारा मनोबल तुटता नहीं है ना गिर सकता है लेकिन हम कमजोर होते हैं क्योंकि हम काम किसी एक दो ब्यक्ति के लिए नहीं पूरे समुदाय पूरे समाज पूरे देश के लिए कर रहे हैं और आपके 2-4-10 नेगेटिव कमेंट्स से कोई फर्क नहीं पड़ता अब मित्रों मैं आपको बता दू कि हल ही में UGC के एडिशनल सेक्रेटरी मिस्टर सुरेंदर सेंग जी का रिटायर्मेंट हो गया UGC के अंदर UGC नेट एक्जाम का जो सारा कामकास था वो उनके थ्रू होता था और अब आपके बिच नए ज्वाइंट कमिशनर डॉक्टर तेजस जोसी जी परभार लिए अब मित्रो अब देखने की बात है मैं आपको जो बताना जा रहा हूँ 14 दिसंबर को मैंने एक मेमरंडम डॉक्टर तेजस जोसी जी को भेजा दिया और इस नोटिफिकेशन में हमने डिमांड क्या रखा है इस 9 पॉइंट्स को आप देख सकते आपके इसके पॉइंट्स क लिस्ट पीडियप पे उपलब्द भी हो जाएगा लेकिन मित्रो यह आपकी लड़ाई है और आपकी लड़ाई लड़ने की बजा से यह 14 तारीक के मेमरंडम देने के बाद जहां तक आप देखेंगे कि 15 दिसंबर को NTA में एक अपना एनुवल एक्जाम का लिस्ट जारी क अगर दोस्तों नेट का एक्जाम मर्ज होना होता या नेट का एक्जाम जून में होना होता तो आपके एकजाम डेट्स यहां आ गए होते और आपको कैलेंडर में या दिखरा होता लेकिन मित्रो मैं आपको बताऊं कि आपका नोटिफिकेशन 15, 16 या 17 के बीच आना सुनिशित था लेकिन कुछ दिवांस जो हमने उनके समक्ष रखे वो अपने कोर कमीटी में बात करने के चलते इसको पेंडिंग रखें अब आपको मैं दो चीज बताने जा रहा हूं आप चाहें तो RTI लगाकर इस लेटर का या हमारी पूरी लड़ाई का एक-एक बेवरा एक-एक जानकारी ले सकते हैं आपको RTI के थुरू हर वो पेपर मिल जाएगा जिसकी लड़ाई हमने बिनिज जी ने या किसी भी मेंबर ने लड़ी और आपके समक्ष आकर सब कुछ बताया अब आप इसमें ध्यान देंगे जो सबसे महत्पूर्ण जो मैं उस दि पोटल में only jrf के लिए एक पोटल अलग से खोला जाए जिससे multiple times of assistant professor के लिए क्वालिफाई हो रहे हैं बच्चों को रोका जाए और नए बच्चों को इसमें सामिल किया जाए मित्रों यह लड़ाई कोई छोटी लड़ाई नहीं होती है अगर कोई information गलत हो जाता है तो आ बात नहीं सर आपने जो भी जानकारी दिए हमारे हमें पढने के लिए दिया है आपको अंतिम लक्ष क्वालिफाई करना है आपको पढ़ाई करना है अगर किसी ने आपको यह बोला है मार्च में एकजाम है और मार्च के जगा प्रिल हो गया तो आपको दोस्तो एक महinyने जादा मिलेंगे पढ़ने के लिए, क्वालिफाई होने के लिए, सफल बनने के लिए, इस मुद्दे पे जादा जानकारी आप खुद से स्वैम से आकलन करेंगे तो मिलेगा, क्योंकि कोई भी new channel, अगर किसी भी चीज के बारे में source के थूरू कुछ बताता है, तो हो सकता है क सही होने की होती है, जो इस case में हो रहा है, तो आप किसी को इस तरीके से negative comment करके, उनके मनोबल को ना तोड़ें, बलकि अपने मनोबल को boost करें, और हम लोगों को शमर्थन करें, support करें, अब आपको मोटा मोटी एक दो बात और बता देता हूँ, जैसे one sip, one examination का demand, center जहाँ venue बच्चे मांगते हैं, उस venue का, और अगर आप बात करेंगे कि man के लिए 40, और female के लिए, sorry, man के लिए 35 और female के लिए 40 years की demand, करोना काल में बहुत से हमारे attempt चले गए, इसलिए ये age में increment की बात मैंने की है, और भी ऐसी कई चीज़े मैंने demand किया है, जो 9 इस मातवपून points में आपके समक्ष रखा हुआ है, और आप ये देखेंगे कि ये 14 को मैंने memorandum दिया है, और आने वाले 15 हदी संबर को notification में आपका net का जिक्र तक नहीं है, तो आप बिश्वास मानिए, बहुत जल्द, अब मैं समय की जानकारी आपको नहीं दूँगा, लेकिन बहुत जल्द, आपको आपका UGC net examination का form इस portal पे दिखेगा और दिखेगा, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद, दोस्तों आपने अभी राहुल राज को सुना, क्या जरूर थी उनको इस channel पे आके आज आपसे बात करते हुए emotional होने की, आप जानते हैं दोस्तों, जब कोई आपके लिए प्रयास करता है, तो वो प्रयास करने के लिए अपने जीवन का एक बहुमूल्य समय, अपनी life से, अपनी जिम्मेदारियों से, अपनी पारिवरिक जिम्मेदारियों से हटा करके, समाज के नाम पे आपके लिए आदे, राहुल जी ने on camera इंटर्यू में आके बोला कि लगबग 15-16 के आसपास एक notice आने वाला है, बहुत जल्दी notice आएगा, आप लोगों ने का बहुत अच्छी बात है, और जब वो आपको नहीं मिला, तो दो या चार लोगों ने comments करने शुरू कर दिये, मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आप हमारे साथ क कोई शत्रज थोड़ी खेल रहे हैं कि हमारी हार है तो आपकी जीत है, अगर राहुल जी की कोई बात थोड़ा उपर नीचे हो गई, डेट्स उपर नीचे हो गई, तो आपके लिए लड़ने वाले हैं, वो आपकी टीम में हैं, और मैं एक चीज़ यहाँ पर on fact दिखाता ह के लिए एक आवाज उठाने वाले एक मशाल है, ध्यान से देखेगा, इस तारीक पे उन्होंने एक मैमोरेंडम दिया है, और नोटिस देखिए किस तारीक पे है, इस नोटिस में इस मैमोरेंडम की वज़े से सिर्फ एक चीज़ चेंज हो गई, वो है UGC 9, और वो क्यों चेंज हुआ, क्योंकि जो आदमी आज आपके सामने इमोशनली बोल रहे है, वो आदमी आपके हक की लड़ाई के लिए जाके बोलता है, कि आप एक दिन में पेपर करवाईए, वो जाके बोलता है, जे एर एफ की अलग से विंडो कीजिए, वो जाके बोलता है, एज सारे पॉइंट्स, किस के लिए कर रहे हैं, और अगर उस आदमी को ये नहीं पता था कि नोटिस कब आएगा, तो कहने के बाद ही पंदरा को क्यों रिलीज हुआ, क्योंकि जब वो नोटिस में नेट आने वाला था, उन्हीं के मेमरेंडम पे, जी हाँ, ये 9 चीजे जो 95 लोग ऐसे हैं, जो एक्चली एक स्टूडेंट की तरह देखते हैं, समझते हैं, हम उनके साथ हैं, लेकिन जो 5 लोग, कोई भी, आके कोई नेगिटिव कमेंट करते हैं, आप जानते हैं, वो 5 हमारे दुश्मन नहीं है, अगर दुश्मन हो, और उनके नेगिटिव कमेंट हमें आए, तो हमें अच्छा लगेगा, कि चलो कोई जल रहा है, वो 5 भी हमारे स्टूडेंट हैं, वो 5 भी हमारे ही स्टूडेंट हैं, और इस वज़े से एक ऐसा इनसान, जो सब को इस्तियाक के आपके लिए लड़ रहा है, वो उन 5 कमेंट्स को दिल पे लेता है, उसे ब कर सकते थे, मैंने उनको कुछ नेगेडिव कमेंट्स के बारे में बताया है, कि देखिए सर, आप इतना प्रियास कर रहे हैं, आके बात कर रहे हैं, और ये बच्चे हमारा दिल तोड़ते हैं, और आज वो चीज उनको इतनी लगी, उनका सर, मैं आपके कैमरे पे आके खु पुशना चाहूँगा, एक सो चालिस करोड हिंदुस्तानी हैं, कम से कम अठारा लाख लोग बच्चे नेट एक्जाम देते हैं, आपके पास राहुल राज के लावा कितने नाम हैं, जो एक्चुली ये सब लेके, कभी विनी जोशी के पास, कभी पराशर जी के पास, लग जब आपके पास कोई authentic information लेकि मैं या मेरी टीम के जो और बहुत सारे members हैं, वो लोग आते हैं, तो हमारी information का एक बहुत बड़ा source राहुल जी की तरफ से आते हैं, वो चाहें तो रोज कैमरा पे खुद आ सकते हैं, हर उस information का credit खुद ले सकते हैं, लेकिन उस सरफ हमें बता दो चार दस नहीं हैं आपके साथ, उनका दिल मत तोड़िये क्योंकि अगर ये बिखर जाएंगे दोस्तों, अंदकार आपके लिए होगा, एक शैतान बच्चा जब बल्ब को फोड़ देता तो भूल जाता है कि उसने अपने लिए अंधेरा किये, बल्ब के लिए नहीं, बस यही मैसेज है, इस वीडियो को शेर करो और सबको बताओ, जरूरी है, सबको बताओ, कि गिने चुने लोग हैं जो आज हमारे लिए कुछ कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है, धन्यवाद.